लोकतंत्र में अविश्वास प्रस्ताव विपक्ष का एक प्रमुख हथियार होता है। विपक्ष का चेहरा हमेशा बदलता रहता है। देश में ये सत्ताईसवां अविश्वास प्रस्ताव है। सबसे ज़्यादा सत्ता में कांग्रेस रही और सबसे ज़्यादा अविश्वास प्रस्ताव कांग्रेस की सरकार के खिलाफ ही आया। इंदिरा गांधी सरकार के खिलाफ पंद्रह बार अविश्वास प्रस्ताव आए। मनमोहन सिंह सरकार ने भी हर कार्यकाल में एक एक बार, यानी कि कुल दो बार अविश्वास प्रस्ताव का सामना किया। narendra modi सरकार भी इस बार को अगर मिला दें तो दोनों कार्यकाल में एक एक बार अविश्वास प्रस्ताव झेल गई हैं, झेलने वाली हैं। अविश्वास प्रस्ताव को लेकर इस तरह का माहौल बनना क्यों आया, ये बात समझ से परे लगती है। सांसदों की संख्या तो लोकसभा में फिक्स है, जो संख्या बल है उससे narendra modi सरकार की स्थिरता पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। संख्या बल स्थिर होने के बावजूद अविश्वास प्रस्ताव जनता के प्रति सरकार के उत्तरदायित्व का इजहार करने के लिए लोकतांत्रिक तरीके के रूप में सदन में एक व्यवस्था है। इसका इस्तेमाल विपक्ष कर रहा है। मुद्दों पर चर्चा होगी, मणिपुर के साथ ही दूसरे मुद्दों पर भी चर्चा होगी। सरकार के लिए भी ये अवसर होगा कि विपक्ष के नैरेटिव के समानांतर अपना नैरेटिव खड़ा करे, क्योंकि आगे भी उनको अपनी सरकार को इसी तरह चलाना है और वो इस तरह का करते आए हैं। सदन में राजनीतिक बहस देखने को मिलेगी। मुझे तो लगता है कि विपक्षी गठबंधन इंडिया की तुलना में बीजेपी में अच्छे वक्ता ज़्यादा हैं, खासकर हिंदी बोलने वाले वक्ता। हिंदी भाषी क्षेत्रों में तो बीजेपी के लिए मौका है कि इस अवसर पर वो अपनी बात प्रचारित करें, प्रसारित करें। अविश्वास प्रस्ताव एक लोकतांत्रिक अधिकार है और इसका हमेशा इस्तेमाल हुआ है। विपक्ष आज कोई और है, कल कोई और होगा। ऐसा नहीं कह सकते कि अविश्वास प्रस्ताव मुद्दों पर बहस कराने के लिए विपक्ष का आखिरी हथियार है, न ही ये बहस कराने का उपकरण या अवसर है। ये वास्तव में सरकार के प्रति जनता की भावनाओं को, जो नकारात्मक भावनाएं होती हैं, एंटी इनकम्बेंसी होती है, उसे दर्शाने का अवसर है। चूँकि हमारे देश में दल बदल कानून और व्हिप व्यवस्था है, तो उससे सांसदों को पार्टियों का गुलाम बना रखा है। सांसद अपनी मर्जी से वोट करेंगे नहीं, इसलिए इसके नतीजे भी फिक्स हैं। अगर सांसद अंतरात्मा की आवाज़ पर वोट कर पाते तो शायद स्थिति अलग होती, तब इस अविश्वास प्रस्ताव पर मायने जो थे वो अलग होते।